हेलो फ्रेंड्स, India kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए फिर से आई हूँ कुछ नए और अलग तरीके के kitchen tips लेकर के। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ले लिया है ये कुछ मक्के के दाने हैं, तो इनको भी हम रख देते हैं यूज़ के लिए। तो ये इसमें बहुत जल्दी कीड़े लग जाते हैं। तो जब भी हम लहसुन छील करके उसका उपयोग करते हैं तो उसकी डंठी जो बच जाती है तो उसको हमें फेंकना नहीं है। आप इस तरीके से किसी भी दाल में डाल करके उसको रख सकते हैं। तो ऐसा करने से आपकी दालों में कीड़े नहीं लगेंगे। आप चाहे उड़द का दाल हो, मसूर की दाल हो, मूंग की दाल हो, अरहर की दाल हो, चना हो, मटर हो, कुछ भी हो, आप उसमें इसको रख सकते हैं। आपकी दाल कभी भी ख़राब नहीं होगी। तो वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। दूसरी टिप्स यहाँ पे मेरे हैं केले के लिए। तो जब भी हम केला खाते हैं तो उसका छिलका या तो डस्टबिन में फेंक देते हैं या तो फिर जिनके घर गाय भैंसे हम उनको चारे के लिए खिला देते हैं। तो उसका एक बेस्ट यूज आज मैं आपको बताऊंगी। तो आपके घर में कोई भी फ्लावर प्लांट हो लगा हो तो उसमें आप इस तरीके से छिलके को रख दीजिए। ये खाद के रूप में बहुत ही अच्छा काम करता है। तीसरी टिप्स मेरी यहाँ पे नमक को लेकर के है। तो जब भी हम डब्बे में नमक रखते हैं तो बार-बार खोलने और बंद करने से उसमें क्या होती है, थोड़ा सा सीलन आ जाता है और नमक वो कुछ इस तरीके से हो जाता है। तो इससे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए, आज मैं उसका एक बेस्ट उपाय आपके लिए लेकर आई हूँ। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इस तरीके से लेना है एक कागज़ का टुकड़ा। कागज़ कोई भी हो, आप इसको इस तरीके से या तो फोल्ड कर सकते हैं या तो फिर इस तरीके से आप इसको लपेट सकते हैं। इस तरीके से एकदम उसकी गोली बना सकते हैं। और बनाने के बाद इसको हमें करना क्या है वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए मैंने इसको इस तरीके से बना लिया है। आप चाहे तो फोल्ड भी कर सकते हैं। उसको हमें इस तरीके से नमक के बीच में एकदम डाल देना है। तो ये कागज़ जो है वो इसमें इसमें जितनी भी नमी होगी वो इसको सोख लेगी। तो I hope आपको मेरी ये टिप्स पसंद आई हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब आपके नमक में सीलन बिल्कुल भी नहीं रहेगी, आप और आप इसको बेस्ट तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ। तो ये मेरी अगली टिप्स है यहाँ पे दाल को लेकर। तो अक्सर देखते हैं हमारे घर में जब भी हम दाल बनाते हैं तो उसमें अगर हम कभी बाई चांस तेल डालना भूल गए तो आपकी दाल कुछ इस तरीके से फेंक देती है। तो आज मैं इसका बेस्ट सोल्यूशन लेकर आई हूँ। तो अगर कभी भी आप अगर दाल में तेल नहीं डालना चाहते हैं या भूल गए हैं तो उसके लिए आप क्या करें, तो आप देख सकते हैं मैंने दाल में सिर्फ नमक हल्दी डाला है और मैंने इसमें कुछ भी नहीं डाला है। मैं इसको बंद करके रख दूंगी, ना तो इसमें मैंने इसमें अंदर ऑयल डाला है ना तो इसमें बाहर। तो मैं इसको रख देती हूँ गैस पर और गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है, बहुत हाई नहीं करना है। और इसे हमें तब तक ऐसे छोड़ देना है जब तक इसमें सीटियाँ आनी शुरू ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं इसमें धीरे धीरे सीटी आने वाली ही है। तो उस स्टेज पे हमें क्या करना है कि गैस को बंद कर देना है और इसे बंद करना है सिर्फ हमें आधे मिनट के लिए, उससे ज़्यादा हमें इसको बंद नहीं करना है। आधे मिनट में इसमें जो इसकी जो गैस ऊपर आती है वो थोड़ी सी ठंडी होकर नीचे चली जाएगी। उसके बाद हमें वापस से गैस के फ्लेम को ऑन कर देना है।
तो देखिए यहाँ पे मैं गैस के फ्लेम को ऑन कर दे रही हूँ। अब इसके बाद आप चाहे गैस के फ्लेम को हाई रखें, लो रखें, कोई मतलब नहीं है, ये हमारी ट्रिक बहुत काम आएगी, एक बार आप ज़रूर यूज़ करिएगा। तो देखिए मेरी दाल में से सीटी आनी शुरू हो गई है और आप देख सकते हैं बिल्कुल भी दाल सीटी के बाहर नहीं आई है और हमारा ढक्कन एकदम क्लीन है। तो ये मेरी पहली सीटी है। अब मैं आखिरी सीटी आपको दिखाती हूँ। तो देख लीजिए ये मेरी आखिरी सीटी है गैस की और इस पर थोड़ा सा भी दाल ऊपर नहीं आया है। तो गैस को हमने बंद कर दिया है और इसकी सारी गैस निकल गई है। आप देख सकते हैं दाल का कलर भी कितना प्यारा आया है और ढक्कन भी एकदम क्लीन है। तो I hope आपको ये टिप्स पसंद आई होगी, एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगली टिप्स मेरे यहाँ पे मिक्सर जार को लेकर के है। तो जब भी हम मिक्सर जार बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं तो इसकी ब्लेड की धार थोड़ी सी मोटी हो जाती है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे लेना है चार से पाँच चम्मच नमक। तो ये मैंने खाने वाला नमक ही लिया है। तो यहाँ पे मैंने चार चम्मच बस नमक का यूज़ किया है, बहुत ज़्यादा वो भी नहीं करना है। तो इसको हमें अब ढक्कन बंद करके इसको हमें थोड़ा सा पीस लेना है। तो इसे हमें बस पंद्रह सेकंड के लिए चलाना है, बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है दाल को। तो आप देखिए मैं इसको लगातार पंद्रह सेकंड के लिए ही चलाऊंगी, मैंने वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं किया है। बस जब पंद्रह सेकंड हो जाए तो उसके बाद हमें देख लीजिए मैंने इसको बंद कर दिया है और ये एकदम आराम से पीस भी गई है और इसकी ब्लेड की धार थोड़ी सी तेज़ भी हो गई है। तो I hope friends मेरी आज की kitchen tips आपको बहुत पसंद आई होगी और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा।